अस्सलाम वालेकुम my YouTube friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इजी रेसिपी Raj Kachori की। तो ये Raj Kachori जो है वो बहुत बड़ी हम बनाएंगे जंबो साइज़ की, या तो आप इसको कह सकते हैं जंबो pani poori की तरह होती है ये। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक कटोरी सूजी और एक कटोरी ही मैं लूँगी मैदा। दोनों को इक्वल क्वांटिटी में ले रहे हैं हम। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे वन टीस्पून नमक, one teaspoon baking powder, one teaspoon baking soda. इन सब चीज़ों को ड्राई मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और जैसे हम नॉर्मली आटा गूंदते हैं उस तरह से गूंद लेंगे और फिर इससे छोटे छोटे इसके पेड़े बना लेंगे। और पेड़ों पर थोड़ा सा हम सूखा आटा लगाएंगे और फिर इसकी पूरियाँ बेल लेंगे। तो ये देखिए पूरी की तरह हमने इसको बेल लिया है और अब हम इनको फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इनको इस तरह फ्राई करेंगे हम, इनको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से ये फूल रही हैं। अब इसको हम दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लिया। तो अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं और ये देखिए कितनी अच्छी फूली है। तो इसी तरह हम दूसरी भी पूरी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, तो इसमें हमने सूजी यूज़ की है तो उस वजह से जो है वो ये ज़्यादा देर तक जो है क्रिस्पी रहेंगी। तो ये देखिए Raj Kachori के लिए हमने ये फ्राई कर लिया। अब इनको बस असेंबल करना है। तो इसके अंदर हम होल करेंगे और अब हम इसके अंदर जो फिलिंग है वो डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने ली है बॉइल्ड आलू और वेजीज ली हैं कुछ। तो आप अपनी चॉइस के हिसाब से इसमें चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें प्याज, हरी मिर्च और टमाटर भी ऐड किया है, ये देखिए। और मैंने कुछ चने जो है वो बॉईल करके रखे थे, नमक के साथ मैंने उनको बॉईल कर लिया था, तो वो इसमें हम ऐड कर देंगे। और इसके बाद हम इसमें दही ऐड करेंगे और इसके बाद हम ऐड करेंगे इमली की चटनी। तो ये रेसिपी भी मैंने आपके साथ शेयर की थी, तो वो लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अभी हम इसमें और चीज़ें ऐड करेंगे और ये हरी चटनी हम इसमें ऐड कर देंगे। और आप अपनी मर्ज़ी से जो है वो इसके अंदर फिलिंग की क्वांटिटी और चीज़ें जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। आप इसमें और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे पापड़ी। तो ये पापड़ी की रेसिपी भी मैंने आपके साथ शेयर की थी, तो लिंक मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो इसको ऐसे तोड़कर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और ऊपर से मैंने कुछ और दही और चटनी डाल दी है। और ये हमारी देखिए मज़ेदार सी Raj Kachori तैयार है। अब ऊपर से जो है वो मैं इसके ऊपर चने ऐड कर रही हूँ।
और ये देखिए हरा धनिया डाल दिया और लास्ट में हम इसके ऊपर सेव डाल देंगे तो उससे इसका टेस्ट जो है वो और इन्हांस हो जाएगा। तो ये मैंने जो है वो स्पाइसी वाले सेव लिए हैं, आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो ये देखिए हमारी जो है Raj Kachori तैयार हो गई है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।